वही जो थोड़ी बहुत रस्टिंग वगैरह हो रही थी लोगों पे आगे पीछे, आई एम नॉट श्योर कि वो क्रोम की क्वालिटी की वजह से हो रहा है या फिर पानी जिससे वॉश। इतनी परफॉर्मेंस होने के बाद भी इतना एवरेज मेरे हिसाब से तो काबिल तारीफ़ है भाई। टाटा ने यहाँ पे बहुत बेहतरीन तरीके से ट्यूनिंग करी है। एक जो शिकायत मुझे शुरू में भी थी और आज भी है, वो है टर्बो लैग की। इस इंजन में भयंकर टर्बो। बहुत स्वागत है एक और नई वीडियो में दोस्तों। आज हम नेक्सॉन का रिव्यू करने वाले हैं। इस नेक्सॉन का रिव्यू आपने देखा था तीन हज़ार kilometres पे और अब ये गाड़ी चल चुकी है तेरह हज़ार kilometres प्लस। तो इस टाइम में हमने काफ़ी कुछ सीख और समझ लिया इस गाड़ी के बारे में, वही आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई ये है अपनी कार, फ्रंट से कुछ ऐसी दिखती है और ये इसके प्रोजेक्टर वाले लैंप्स हैं। फॉग लैम्प नीचे है, फॉग लैम्प भी और ये लाइट भी, दोनों में से कुछ भी एलईडी नहीं है, हैलोजन वाले बल्ब्स हैं, लेकिन काफ़ी बेहतरीन इनकी जो है हाईवे पे या फिर आप सिटी में भी कहीं भी आ, जो लाइट का थ्रो है वो बेहतरीन है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। और जो ये लोगो है इस पर क्रोम पे अगर आप देखें ध्यान से तो थोड़ी बहुत ये इश्यूज़ हमें देखने को मिल रहे हैं रस्टिंग वाले। तो ओवर टाइम और डिपेंड करता है आप कहाँ पे वॉश कराते हैं गाड़ी, वहाँ पे जो पानी है उसका क्वालिटी कैसा है उस पर काफ़ी कुछ डिपेंड करता है। और बाकी जो अलॉयज़ वगैरह हैं ये तो बिल्कुल अभी नए जैसे ही दिखते हैं। और ये जो इसका ओ आर वी एम वगैरह है, ऑटो फोल्ड है, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से काम करता है, कोई दिक्कत नहीं है। रिक्वेस्ट सेंसर भी अभी भी प्रॉपर वे में काम कर रहा है, कोई इससे परेशानी नहीं है। और एक जो इशू रहता है ना टाटा कार्स को लेकर के कि इनकी service quality अच्छी नहीं है ये वो, तो अभी तक दोस्तों हमने ऐसा कुछ भी फेस नहीं किया है कि हमें कोई दिक्कत आ रही हो। आ, टाटा टाटा की सर्विस से भी हम बिल्कुल पूरी तरह से सेटिस्फाइड हैं, कोई हमें इशू नहीं आता है। और जो गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी है आप सबको पता है, रोबस्ट है। और इंडिया की सेफ्टी पायनियर अगर इस कार को कहें तो उसमें कोई गड़बड़ी नहीं होगी। और रियर वाइपर्स वगैरह बेहतरीन तरीके से काम कर रहे हैं। और वही जो इशू आगे लोगों पे था वही हल्का सा यहाँ पीछे भी देखने को मिलेगा। और इस अगर इस समस्या की बात को अगर किनारे करें तो ये तो पानी के वजह से होता है, तो बाकी और कोई हमें समस्या नहीं है फ़िलहाल इस गाड़ी से। आ, ये भी किसी किसी क्रोम पार्ट्स पे है, सारे पे नहीं है। जैसे कि इस पे देखिए आपको फील नहीं होगा बिल्कुल भी, शाइनी और चमकदार है, लेकिन हला हला हल्का हल्का कहीं कहीं इस वाले पे देखने को मिल जाएगा। तो पता नहीं ये क्रोम की गड़बड़ी है या फिर आ, जो पानी है हमारा उसकी गड़बड़ी है, ये समझ नहीं आ रहा। लेकिन ये कोई मेजर इशू नहीं है, ईजिली फिक्सेबल है, वो बफिंग वगैरह से हट जाता है दाग, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। बाकी ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी वगैरह है उससे कोई शिकायत नहीं है। तो आइए अब अंदर चलते हैं, आपको अंदर दिखाते हैं। आ, अंदर से अगर हम आपको दिखाएं तो ये सब जो प्लास्टिक्स वगैरह हैं ये बिल्कुल ही कोई कुछ भी अभी हिला नहीं है, एकदम रोबस्ट है, जैसा था वैसा ही अभी भी है। और ये सब कुछ किसी से कोई शिकायत नहीं। पानी की बॉटल यहाँ पे दो लीटर वाला भी यहाँ पे आप रख सकते हैं। तो ये जो बॉटल होल्डर है उसकी कैपेसिटी काफ़ी बेहतरीन है। और ये सब जो फिट एंड फिनिश है अभी भी बिल्कुल नए की तरह ही है, कहीं से कुछ भी कोई इशू नहीं है इसमें। इस पर हल्के हल्के अगर आप ध्यान से देखें तो जो पियानो ब्लैक वाली फिनिशिंग है ना, आ, कहीं कहीं पे स्क्रैचेस नज़र आएंगे। तो ये तो नेचुरल सी चीज़ है कि जब आ, कुछ उस तरह के ग्लॉसी पैनल्स हैं तो उस, उन पे स्क्रैचेस ओवर टाइम तो आते ही आते हैं। और ये नॉब वगैरह और या फिर ये जो गियर शिफ्टिंग वगैरह के लेकर आज तक हमने कोई इशू इसमें फेस नहीं किया है। और ये जो स्टोरेज एरिया है ये आपको एक बार दिखा देते हैं। इसके नीचे कुछ खास नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी थोड़ा बहुत सामान आप अपना रख सकते हैं, इतनी जगह मिल जाती है। और एसी जो है उसकी परफॉर्मेंस भाई लाजवाब है, ऑटोमेटिक वाला एसी है और बेहतरीन तरीके से परफॉर्म करता है, कोई उससे शिकायत आज तक नहीं है। तो ये देखिए दोस्तों, इजीली स्टार्ट होती है, कोई भी अनयूजुअल नॉइस नहीं, बड़े ही प्यार से स्टार्ट हो जाती है। एसी का थ्रो है वो बेहतरीन है, अब फ़ैन स्पीड वन पे है लेकिन फिर भी काफ़ी तेज़ी से केबिन को चिल करता है ये, depending upon the environment obviously, क्योंकि जैसा धूप होगा वैसा ही काम करेगा। तो यहाँ आते हैं फ़िलहाल। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं तेरह हज़ार चार सौ चालीस किलोमीटर गाड़ी चल चुकी है। और जो एवरेज है लास्ट ट्रिप की मैं आपको दिखाना चाहूँगा, एवरेज हमें मिली है एक सौ बत्तीस किलोमीटर की अगर ट्रिप देखें तो 14.7 की। हमारा ट्रिप बी है 556 किलोमीटर्स का, इसमें हाईवे पे रन ज़्यादा था तो आप देखिए 17 का एवरेज दिया है गाड़ी ने, तो काबिल तारीफ़ है भाई। 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन जो कि इतनी ज़्यादा पावर और टॉर्क बनाता है, लगभग 115 बी एच पी पावर है और 250 एन एम से भी ज़्यादा का टॉर्क है। तो इतनी परफॉर्मेंस होने के बाद भी इतना एवरेज मेरे हिसाब से तो काबिल तारीफ़ है भाई। टाटा ने यहाँ पे बहुत बेहतरीन तरीके से ट्यूनिंग करी है आ, इस पूरे प्लेटफॉर्म की और इंजन की, कि इतना बढ़िया एवरेज हमें देखने को मिल रहा है। लोग जो शिकायत करते हैं ना कि भारी गाड़ी है ये वो एवरेज नहीं देती है, भाई आके देख लो यार। और अगर करेंट एवरेज मेरे पास अगर क्लिप होगी तो मैं डाल दूंगा। आप देखिए हाईवे पे ये 22 का एवरेज दे रही थी, 22.5, 22.6, तो 22 से भी ज़्यादा का एवरेज ये हाईवे पे निकाल रही थी। तो ये काबिल तारीफ़ है। एक कमी हमें जो खलती है हाईवे पे वो है कि हमने XZ plus variant choose करा था और उस समय सिटी में चलाने का ज़्यादा मूड था, हाईवे रन का उतना कुछ खास वो नहीं था, तो हमने उस पर ध्यान नहीं दिया क्रूज़ कंट्रोल पे। और क्रूज़ कंट्रोल जब भी हम हाईवे पे आते हैं तो हमें कमी इसकी खलती है। बाकी तो कोई भाई इस गाड़ी से शिकायत नहीं है। और ये जो टच स्क्रीन है, हालांकि आज के अनुसार थोड़ी सी छोटी है, लेकिन इसमें काम सारा हो जाता है। एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले, हालांकि वायर्ड कनेक्शन है, वायरलेस कुछ भी नहीं है। और भाई जो इसका साउंड सिस्टम है ना, क्या कमाल की साउंड करता है ये। हरमन का सिस्टम लगा रखा है टाटा ने और इसका कोई जवाब नहीं है। इस रेंज की गाड़ियों में आ, जो जो भी गाड़ियां हैं इसी कंपटीशन में, वेन्यू, ब्रेजा वगैरह, उन लोगों से काफ़ी अच्छी तरीके से ये काम करता है हरमन का सिस्टम। और जो गियर्स गियर शिफ्टिंग वगैरह है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया, काफ़ी स्मूथ है, कोई दिक्कत नहीं होती है। और चलिए थोड़ा सा चलाते हुए आपको स्टीयरिंग रिस्पॉन्स वगैरह के बारे में बता तो जैसे ही चलते हैं हम, एक चीज़ फील होता है कि स्टीयरिंग रिस्पॉन्स और जो गियर शिफ्ट वगैरह है, चाहे क्लच है, एकदम ही मक्खन है यार इसका, एकदम लाइट है। जैसे कुछ डीजल इंजन वाली अगर गाड़ियाँ आप चला रहे होंगे या फिर डीजल वाली नेक्सॉन ही चला रहे होंगे, तो उसके कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा आपको लाइट फील होने वाला है जो क्लच है वो। और जो स्टीयरिंग रिस्पॉन्स है, depending upon the driving conditions, अगर आप हाईवे पे चल रहे हो तो यही स्टीयरिंग में वेट आ जाता है। सरप्राइजिंगली बहुत अच्छी तरीके से ट्यूनिंग कर रखी है टाटा ने। और जो सिटी में है या फिर लो स्पीड्स पे है, वहाँ पे एकदम बिल्कुल ही किसी हैचबैक की तरह हल्का चलने लगता है। एक जो शिकायत मुझे शुरू में भी थी और आज भी है, वो है टर्बो लैग की। इस इंजन में भयंकर टर्बो लैग है, आ, लेकिन जैसे ही ये 1500 आरपीएम को क्रॉस करता है फिर ये रॉकेट हो जाता है और उसके बाद तो भाई इसका कोई मुकाबला नहीं है। वही जो इनिशियल थोड़ा सा टर्बो लैग है वही खलता है, उसी से थोड़ी सी परेशानी होती है। बाकी तो ओवरऑल इस इसकी ड्राइविंग से मुझे पहले भी कोई दिक्कत नहीं थी और आज भी कोई समस्या मुझे इस गाड़ी से नहीं है। तो ये था भाई tata nexon के बारे में मेरा एक्सपीरियंस ड्राइविंग का। तो अगर आपका बजट यार दस लाख के आसपास है और इसका बेस मॉडल आप पेट्रोल में लेते हैं, अगर आपके बजट में वो आ जाता है दस लाख के आसपास, तो बिल्कुल यार वैल्यू फॉर मनी ये कार मैं कहूँगा इसको। आ, कोई इसमें शिकायत नहीं है। अपने सेगमेंट की one of the most powerful cars है ये। आ, जो पावर फिगर्स हैं पेट्रोल में या फिर डीजल में भी, आ, वो किसी भी कंपटीशन की कार से कम नहीं है कहीं भी। और हॉर्न भी अगर आपने सुना हो तो काफ़ी अच्छा साउंड करता है। पोंपो वाला तो नहीं है क्रेटा की तरह, लेकिन हाँ जो भी है डिसेंट है। और राइड क्वालिटी की अगर बात करें भाई मक्खन, इसके जैसी कंफर्टेबल कार इस सेगमेंट में कोई और नहीं है। और rear seat के कंफर्ट की बात कर लें या फिर ड्राइविंग सीट के या फिर को पैसेंजर सीट के, सारी ही सीट्स बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं। आ, कोई शिकायत आपको नहीं होने वाली है स्पेस की या फिर boot space की या फिर कंफर्ट की। और सस्पेंशन सेटअप भी आ, बेहतरीन ट्यूनिंग करी गई है सस्पेंशन की भी। आ, कंफर्ट के लिए भी है और जो हाईवे परफॉर्मेंस है वो भी अच्छी है, नो डाउट। यहाँ पे आ, कोई शिकायत नहीं है सस्पेंशन से। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा बॉडी रोल दे दिया हो या फिर बहुत ज़्यादा स्टिफ बना दिया हो, आ, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो एक बैलेंस्ड सस्पेंशन इसे ओवरऑल कहा जा सकता है। ये देखिए, जैसे ही ब्रेकर्स वगैरह को हम पार करते हैं ना, लगातार कई ब्रेकर्स हैं इसके लिए सॉरी, लेकिन जो ब्रेकर्स के ऊपर से निकलती है, क्या स्मूथ निकलती है, बिल्कुल कोई हमें दिक्कत नहीं होती है। तो ये है। और, और यार नेक्सॉन से रिलेटेड कोई सवाल हो तो आप कमेंट्स में पूछिए, बिल्कुल आपको तुरंत जवाब मिलेगा। और कोई हमें शिकायत नहीं है। वही जो थोड़ी बहुत रस्टिंग वगैरह हो रही थी लोगों पे आगे पीछे, I am not sure कि वो क्रोम की क्वालिटी की वजह से हो रहा है या फिर पानी जिससे वॉश होती है कार उसकी वजह से हो रहा होगा, आ, क्योंकि इतनी जल्दी तो रस्टिंग क्रोम पे नहीं आनी चाहिए, खास करके जो लोगो वाला क्रोम है। तो बस फ़िलहाल के लिए इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों, ऐसी डिटेल्ड एनालिसिस ऑटोमोबाइल पे देखते रहने के लिए। और टेक पे भी हम कवर करते हैं, कभी-कभी कुछ इंटरेस्टिंग आया तो टेक में भी डेफिनेटली हम अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर करते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए। लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.